अचली आपको सीधे लिए चलते हैं विधान सभा की कारवाई शुरू हो चुकी है बज़ट सत्र चल रहा है सीधे देखते हैं वहीं सिप्रसारण विभाग एतु आवंटी द्रासी चार अरब 46 कडूर 95,89,000 का मूल बजट प्रस्तूर की जा गया है महुदय मैं यह बताना चाहता हूँ कि मानिय मंती जी ने बड़े मेहनत से तग्यार किया है मैं इनसे सुझा कुई देना चाहता हूँ क्याकि गत बर्स जो इन्होंने बजट दिया था उसमें क्या इन्होंने किया आज बहुत ही मौत्मन विभागों करनुदान की मांग पर चर्चा ने धारी थे महुदय सुरम निवोजन या परसिच्छन विभाग उद्दो विभाग कुर्जा विभाग बानीजकर योंखरन भुतर्त विभाग पर चर्चा होनी है राज में रोजगार के औसर बेरोजगारी की समस्या राजस उप्राप्ती और अधार भुत सरचना के लिए और से कुर्जा विभाग सभी अपने आपने एक एक जिन चर्चा में लगते परन्तु मैं सभी विभाग पर कुछ शुझाओ देना चाहता हूं सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूं कि स्रमिक लिबर पर होने जो बजट लाया है कहना चाहता हूं अगर यह जो देख रहे हैं बिल्दिंग कि स्रमिक का दिन है और इतना बड़िया बिल्दिंग जो बनाए स्रमिक लोग उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आज हम लोग बिधान सभा में नए बिधान सभा में बैठे हुए हैं वह स्रमिकों का दिन है इसलिए वह धन्यवाद के पात्रवाद बहुत है महदय एक कल्यानकारी राज में मजदूरों को उसके माली की द्या पर उसकी किर्पा पर नहीं छोड़ना चाहिए महदय सरकार अपनी नितियों और नियम से सर्मिकों के और परिजनों की रच्छा करे यह सरकार का पहला कर्तब है महदय हम लोग अभी एक साल में जिस अनुभाव से गुजरे वह यही दिखता है कि हमें मजदूरों को माली के भरोसे नहीं छोड़ना चाहिए हमारी निति ऐसी होनी चाहिए कि हम सम्मान पुर्बग जीवन यापन उपाय सुनिशित कर सके महदय हमारे सर्मिक मजदूर अपने परिवार से दूर बड़े-बड़े सहरों में काम कर रहे हैं महदय हैं कमाने गए हैं फ्रंतु उसका सुरच्छा सम्मान करना सर्कार का धर्म है महदय और उनकों इस तरह समदूर अचाहिए जीश सर्मिक का कि सान को घिते हैं इस तरह से इप मिलना चाहिए हमारे शर्मिक पिसभी शर्कार के लिए संभोन नहीं होता कि सभी के लिए सरखारी नोपरी करना, इतने लोग B.A.M.A. वीकि जपने भी टेकनिकल पहाई पहची है, पर तो सभी को नोकरी देना संभोन नहीं है, दो ही उपाए, एक तो है, कि शोर्जिगार करे, दूसरा सरकार जो है से छोटे-छोटे उदोग लगा के उन्हे नोकली देने का काम करें पहंतु मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ एक साल के दर्म्यान इन्होंने कोई काम नहीं किया या हवाई इला के तरह रह गया बड़े-बड़े इनके सपने रह गया सरकाल में जो बाहर से हम लाएं लेबर को और उनको हमने कहा था कि पुनर्वासित करेंगे नोकरी देंगे बाल बच्चे के पढ़ाने का काम करेंगे परन्तु सरकार कि क्या नीती थी नहीं काम मिला रुक मरने लगे और उनलोग पुना जहां चाहिए चलेगे महुत ओढ़ाएं यह सरकार का जो है जाल भर का देन है महुत जहे हम बताना चाहता है इसलिए हमें रुजगार के उसर पैदा करने के लिए बरावर पर्याश करना चाहिए एक चीज मैं बताना चाहता हूँ हमें स्रम नियोजन पर सिच्छन और कोसल विकात विभा का एक पाथ है बंधुआ मजदूर हम मानिय मंदी इसे पूछना चाहते हैं कि कितना बंधुआ मजदूर के पुनरवासित किया है कितने बाल बचे को नहीं पढ़ाने का काम किया, कितने को रासी देने का काम किया यह बताने काम करेंगे, मौध एप इतना ही नहीं, परतेक बंधवा मजदूर को एक लाइख रुप्या देना था, और उनके महिलाओं को उनको जो औरत है जो उसको दो लाख देना था और फिर उन लोग को पुनर्वासित करना था तो किते लाभानी था ये भी तो बता दें क्योंकि जब आब में हमको देंगे आज जब सारी नोकरी और रोजगार प्राइबेट हो रहे हैं महुदे तो प्लेस्मेंट एजनसी की भूमिका बहुत बड़ी बढ़ गिराती है बहुत है सबसे जो हमें इस राज के लिए सर्मनाक बात है कि जहां भी आप देखिए सरकारी नोकरी जहां रिटायर हो रहे हैं बहाली नहीं हो रही है यह वह जो है प्लेस्मेंट जो लोग बाहर से आके ठीका ले ले रहे हैं और ठीका लेने के बात क्या करते हैं कि स्रमिकों का सोशन कर रहे हैं चाहे पढ़े लिखे लोग हो चाहे टेक्निकल हो सभी की बहाली उनके हाथ में हरके सरकार क्या कर रही है मैं यह पूछना चाहता हूँ होता क्या है कि उप लेता है सरकार से अगर 10,000 रुपय लिया एक लेबर पर 20,000 रुपय लिया तो और 10,000 देता है इतने तक नहीं करता है वह उसका पी एफ कटता है और वह अपना मनमानी जो है जिसे अगर वह बिहार कराने वाला है यूपी कराने वाला है वहां से लेबर लाता है हमारे लेबर यहां जो है दुसरे जगह जा रहे है हमारे कम से कम यह सरकार को कहना चाहिए कि धारखन को जो सरमिकों को यह सुद्धा मिलनी चाहिए और सरकार को यह देखना चाहिए कि कम से कम यहां कि लेबर को पुनरवासित करें इतने नहीं आप चले जाएए ब्लोग लेबल पर पहले ही सब नहीं होता था हम लोग गुराने सदस है यह तो चार साल से यह पनप रहा है हमारे कहना यह है कि जब ब्लोग लेबल में जाएए कोई टाइपीस खोजेगा तो क्या है वह जो है में पनप धुरू है जिला में जाएए बिज़ेँ उ dengan के थुरू है और इससे क्या होता है कि पैरवी परवर्नोक्री होता है गुनमता नहीं हो पा रहा है और सारा जो है काप का ज्वह सो रहा है चाइब करना है कूछ कर देता है कूछ काम करना है कुछ कर देता है कुछ तो यह कम से कम हमारा यही आग रहा है सरकार से इस पर बैंड लगना चाहिए और इस पर नहीं अगर बैंड लगा तो जो है फूचर में जो है जो फिर वा जो देख रहे हैं इसकी स्थिती बहुत खराब हो जाएगी महुदे इतना ही बिरहान सभा में भी आपको मैं बताना चाहता हूं यहां जहां हम लोग बैठे हूं वहां भी देख रहे हैं यहां भी प्लेस्मेंट के थुरू बहुत सा सफाई हागारा करना चाहता है वो गरीब आद मी है यो कम से कम आप जो है उसको देखवाए है कि क्ला प्लाझ हम जरते हैं की नहीं चाहिए और ये कॉंब्कियां कि वीदाहान सभा के कंड़ाले में कि हमारा जो है या स्रुमीग सुरची था यह पैसा मिल रहे हैं यह हमारा आगरा महुद है कके हैं मतिजी से यह सबस्क्राइब मुधलिग कार्म कार्म का समाजिक और टास। करμगार बिमा जोजना, अंतेष्टी सहाथा जोजना, असंगतित कर्म, कारो को बच्चो के लिए मुख, मंति चात्बीती जोजना, कोसल वन्नियं जोजना, शिकित्चा सहाथा जोजना, राजी में राज स्न्स्ठान की अस्थापना, मुख मंति राज्टी ए परवासी सरमि क करुदान जोजना, करमचारी राज जोजना, इन सभी जोजनाओं को मैं इन से पूछना चाहता हूँ किताब में देखने से, इनका कोई प्रोग्रेस नहीं लगता है। यह लगता है कि इन्होंने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। कम से कम जब आप इस किताब को बजट में जब पास कराते हैं रासी, इसका साल वर में खर्च होना चाहिए, उसका विकास होना चाहिए यह राज का विकास है, तो यह जो है खाली हवाई किला बना के छोड़ दिये गाएं, इसको इस पर ध्यान देना जयात कर पैसा ले रहे हैं, इतना अरब पहले से ले रहे हैं बेसी, तो इस पर भी ध्यान देना चाहिए विकात की हो, और दूसरा चीज है उर्जा, उद्वग, खान भुतर, खान, उद्वग, इसका महमना कोई नई बात नहीं है, उसी तरह हैं दूर भी आसानी से मिल जाते हैं, जरूरत है बिजली सबक और सुरच्छा देने की, यहां खान और खनीज का बहुलता है महुद है, लेकिन हम उसका उप्योग ना तो राज़स प्राप्ति में करो, नहीं उसे अस्थानिय लोगों की नोक्री दे सकते हैं, उदोग के लिए प